What's up guys, Ayushman this side and welcome back to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे budget 2022 के बारे में। एंड I understand कि यूजुअली हमारे एज के जो लोग होते हैं, जो यंग लोग होते हैं, उनको बजट में या फिर बजट में क्या क्या आया उसमें इतना इंटरेस्ट होता नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेक्निकल एंड बोरिंग सी फाइनेंस वाली बातें होती है, इसलिए ज़्यादा लोग इंटरेस्ट दिखाते नहीं है बजट में। And I think that's completely fine. But हर साल के बजट में ऐसी कुछ इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग चीज़ें भी होती है जो कि यंग लोगों के लिए बहुत ज़्यादा रेलेवेंट और इंपॉर्टेंट होती है जाननी। और इसीलिए इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे हाईलाइट्स दूंगा इस साल के बजट से जो कि young indians को पता होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग भी है बहुत ज़्यादा, एंड अगर आपको ये चीज़ें पता होगी तो इसमें आपका ही फ़ायदा होगा। और मैंने इस वीडियो को दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। पार्ट ए में मैं आपको पांच ऐसी इंटरेस्टिंग एंड रेलेवेंट चीज़ें बताऊंगा जो कि young indians को पता होनी चाहिए, एंड पार्ट बी में मैं आपको इस पूरे budget 2022 के पांच सबसे इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स बताऊंगा जो कि आपको इन जनरल अपनी जनरल नॉलेज के लिए ही पता होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं हमारे काउंटडाउन की ओर। बट उससे पहले मैं एक बार आपसे जानना चाहता हूँ कि आपका एक महीने का बजट कितना होता है। बजट मतलब आप हर महीने कितना पैसे खर्च करते हैं, कितना बजट रख के चलते हैं। तो कमेंट्स में जाओ एंड कमेंट करके मेरे को बताओ। So the first important highlight is कि अब से आपके वर्चुअल डिजिटल एसेट्स के इनकम पे 30% टैक्स लगेगा, फ्लैट 30% टैक्स लगेगा। And these digital assets can be anything, crypto currencies हो सकते हैं, एनएफटीज हो सकते हैं, या अगर आप मेटावर्स में कोई लैंड ओन करते हैं या कोई भी वर्चुअल एसेट आप ओन करते हैं एंड वहां से अगर आपको कुछ प्रॉफिट मिल रहा है तो उस पर फ्लैट 30% टैक्स है। एंड बेयर इन माइंड कि ये टैक्स आपका प्रॉफिट पे, इनकम पे लगेगा, आपके टोटल अमाउंट पे नहीं। तो अगर आपने किसी में एक लाख रुपए इन्वेस्ट करे हैं एंड आपका एक लाख का दो लाख हो गया है तो आपका 30% टैक्स दो लाख पे नहीं लगेगा, जो आपको एक लाख का प्रॉफिट हुआ है उस पे लगेगा, मतलब थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का टैक्स। और यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग पॉइंट ये भी है कि बजट की स्पीच में virtual digital assets term use किया गया, क्रिप्टो करेंसीज या एनएफटीज को डायरेक्टली नेम नहीं किया गया। एंड इसीलिए इस वक्त सोशल मीडिया पे एंड न्यूज़ पे भी बहुत लोग डिस्कस कर रहे हैं कि वर्चुअल डिजिटल एसेट्स में क्या-क्या चीज़ें आती है। क्रिप्टो करेंसी तो I think most likely आएगा ही आएगा, बट और भी बहुत सारी चीज़ें होती है जैसे एनएफटी हो गया, तो क्या वो भी वर्चुअल डिजिटल एसेट्स में आएंगे? और इसके अलावा आपके इन वर्चुअल एसेट्स पे वन परसेंट टीडीएस भी कटेगा। एंड इस टैक्स पे बहुत सारे क्रिप्टो एक्सपर्ट्स ने पॉजिटिव कमेंट्स भी दिए कि अच्छी बात है कि अब गवर्नमेंट टैक्स लगाना शुरू कर रही है, क्रिप्टो करेंसी को रिकॉग्नाइज करना शुरू करेगी एंड एक अच्छा मूव होगा क्रिप्टो करेंसी के रेगुलेशंस की ओर। लेकिन बहुत सारे लोग इस मूव से डिसअपॉइंटेड भी है, इस रीजन से नहीं कि टैक्स क्यों लगा रहे हैं, बट इसलिए कि इतना ज़्यादा हाई टैक्स क्यों लग रहा है। थर्टी परसेंट टैक्स मेरे ओपिनियन में भी थोड़ा ज़्यादा है, बट पर्सनली I think ये एक अच्छा मूव है क्रिप्टो करेंसी के रेगुलेशन की ओर। तो अगर आप भी एक क्रिप्टो इन्वेस्टर है तो do remember आपको आपके इस क्रिप्टो के प्रॉफिट पे थर्टी परसेंट टैक्स भी देना पड़ेगा। सो मूविंग ऑन, आप में से जो लोग gaming करते हैं या आपको animation करना पसंद है उनके लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है इस साल के बजट से। Finance minister miss Nirmala Sitharaman ने अनाउंस किया था कि गवर्नमेंट एक animation, visual effects, gaming and comic special task force setup करने वाली है इंडिया में। और इस टास्क फोर्स का एम होगा एक डोमेस्टिक कैपेसिटी, एक डोमेस्टिक मार्केट बिल्ड करना, एस्टैब्लिश करना इस पूरी gaming एंड animation industry को केटर करने के लिए। एंड we all know कि gaming industry पिछले कुछ सालों से कितना ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रही है। As per 2021 gaming industry का जो मार्केट है वो ऑलमोस्ट 300 बिलियन डॉलर्स का है। और इसी gaming एंड animation industry की डिमांड को फुलफिल करने के लिए सिर्फ इंडिया के मार्केट में ही नहीं बल्कि ग्लोबल मार्केट में एक इंडिया में स्पेशल टास्क फोर्स सेटअप किया जा रहा है, जिसका काम होगा इस इंडस्ट्री को इंडिया में एस्टैब्लिश करना, ग्रो करने में हेल्प करना। एंड आप में से जो लोग gaming में, विजुअल इफेक्ट्स में, कॉमिक्स में, animation में इंटरेस्ट रखते हैं, इस इंडस्ट्री में काम करना चाहते हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है क्योंकि इंडिया में अब एक बूमिंग मार्केट क्रिएट हो सकता है। सो मूविंग ऑन, अगर इस साल आप कोई इलेक्ट्रॉनिक या वेरेबल खरीदने की सोच रहे हैं तो आपके लिए एक गुड न्यूज़ है। finance minister ने अनाउंस किया है कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड जो वेरेबल्स होते हैं उनमें जो कंपोनेंट्स यूज होते हैं उनके इंपोर्ट पे custom duty को कम कर दिया जाएगा, 0 से 15% के बीच में रहेगा। Whereas on the other hand जो पूरे पूरे कंपोनेंट्स होते हैं, जो बेसिकली पूरा पूरा प्रोडक्ट ही इंपोर्ट होके आता है, उस पे जो custom duty है वो अभी 15 टू 20% लगेगा। एंड ये एक अच्छी न्यूज़ है इंडियन ब्रांड्स के लिए, इंडियन मैन्युफैक्चरर्स के लिए, क्योंकि वो जो कंपोनेंट्स इंपोर्ट कराते हैं, जो बाहर से आते हैं इंडिया में, अब वो उनको एक सस्ते रेट पे मिलेंगे। एंड इससे इंडिया का जो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड वेरेबल्स मार्केट है उसको डेफिनेटली बूस्ट तो मिलेगा ही मिलेगा। एंड हो सकता है कि आपको भी ये प्रोडक्ट्स अब थोड़े चीपर प्राइस पे मिले। एंड जो फोर्थ हाईलाइट है इस साल के बजट से, वो हमारी जनरेशन, डिजिटल जनरेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आरबीआई 2022 में एक digital currency इशू करेगा एंड इस करेंसी का नाम होगा digital ruppee. एंड ये मेरे ख्याल से एक बहुत ही अच्छा एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट मूव होगा एक डिजिटल इंडिया और डिजिटल इकोनॉमी को प्रमोट करने के लिए। बट यहाँ पे एक चीज़ मेरे को थोड़ी कम समझ आई। finance minister ने अपनी स्पीच में कहा था कि ये digital currency RBI blockchain technology की मदद से बनाएगा, but blockchain in itself is a decentralised technology. और अगर एक सेंट्रल अथॉरिटी, जो कि इस केस में गवर्नमेंट है या फिर आरबीआई है, वो एक डिसेंट्रलाइज्ड टेक्नोलॉजी को यूज़ करेगा तो I don't know वो कैसे उस पर कंट्रोल रख पाएंगे एंड फिर क्या पॉइंट रहेगा इस चीज़ का। तो इवन तो digital currency, digital ruppee मेरे ख्याल से एक बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट मूव है। I am not sure right now कि इसमें ब्लॉकचेन का कैसे यूज़ किया जाएगा, या फिर क्या ब्लॉकचेन, क्योंकि इस वक्त एक बजवर्ड बना हुआ है इसलिए ब्लॉकचेन ब्लॉकचेन बोल दिया है, तो ये थोड़ा सा मैं भी इस वक्त कंफ्यूज हूँ। एंड फाइनली आप में से काफ़ी सारे लोग होंगे जिन्होंने अभी रिसेंटली इनकम टैक्स भरना शुरू किया होगा या आने वाले सालों में इनकम टैक्स भरोगे, तो आपके लिए दो अच्छी न्यूज़ है। पहली गुड न्यूज़ ये है कि इस साल इनकम टैक्स में कोई इंक्रीज नहीं है, जितना इनकम टैक्स लास्ट ईयर पिछले फाइनेंशियल ईयर में लगा था उतना ही लगेगा इस साल, तो उसमें कोई चेंज नहीं है। एंड दूसरी गुड न्यूज़ ये है कि अब आप अपने इनकम टैक्स को दो साल बाद तक अपडेट कर सकते हो। तो लेट से आपने पहले कोई इनकम टैक्स फाइल किया जिसमें कुछ गलती हो या आपने अपना कोई इनकम डिस्क्लोज नहीं किया, तो आपके पास दो साल तक का टाइम है अपने उस इनकम टैक्स को फाइल करने के लिए एंड अपनी इनकम को अच्छे से ठीक से डिस्क्लोज करने के लिए। एंड गाइज यहाँ पे मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि मैं इस चैनल पे हर हफ्ते stock market, personal finance, crypto currency, investing, इन सब टॉपिक्स पे वीडियोस डालता रहता हूँ। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलना। So now let's move on to part B of this video and talk about 5 important highlights from this year's budget जो कि आपको एज एन इंडियन पता होने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट ऑफ ऑल, जनवरी 2022 में हाईएस्ट एवर जीएसटी अमाउंट कलेक्ट किया गया है इन एनी मंथ। 1.38 लाख करोड़ का जीएसटी रेवेन्यू कलेक्ट हुआ था। एंड फाइनेंस मिनिस्ट्री के हिसाब से पिछले कुछ महीनों में हमने जो इकोनॉमिक रिकवरी देखी है पैंडेमिक के बाद, उसने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया इस माइलस्टोन को अचीव करने में। इसके अलावा Nirmala Sitharaman जी ने ये भी बोला कि फाइनेंशियल ईयर 2022 में इंडिया की जीडीपी 9.2% से ग्रो करेगी and this is as compared to a GDP growth rate of minus 6.6% in financial year 2021. And ये एक बहुत ही पॉजिटिव इंडिकेशन है हमारी कंट्री के लिए, क्योंकि दिस शोज की इकोनॉमिक रिकवरी होनी शुरू हो गई है। कहाँ पिछले साल नेगेटिव था हमारा जीडीपी ग्रोथ रेट एंड इस साल प्रोजेक्टेड ही 9.2% है। सो मूविंग ऑन, आप में से जो लोग स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं एंड स्पेसिफिकली आईपीओज में इन्वेस्ट करते हैं, आपके लिए भी एक अच्छी न्यूज़ थी इस बजट में। Nirmala Sitharaman जी ने कहा कि एलआईसी का आईपीओ बहुत ही जल्दी आने वाला है एंड एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि गवर्नमेंट इस आईपीओ के थ्रू 12 बिलियन डॉलर्स रेस करेगी, मतलब ये 12 बिलियन डॉलर्स का आईपीओ होगा एंड इससे एलआईसी की जो वैल्यूएशन है वो 200 बिलियन डॉलर्स की, अ, टारगेट की जा रही है। एंड अगर ऐसा हुआ तो LIC will become the second largest listed company in India by market capitalisation and largest कौन सी है? रिलायंस इंडस्ट्रीज। इनफैक्ट इस आईपीओ का साइज इतना बड़ा है, ये लार्जेस्ट आईपीओ होगा वैसे इंडिया का, एंड इस आईपीओ का साइज इतना बड़ा है कि ये प्लान किया जा रहा है इसको एक ही बारी में नहीं, हम इसको टू डिफरेंट फेजेस में करेंगे, तो दो डिफरेंट सॉर्ट ऑफ आईपीओज होंगे इस एक पूरे आईपीओ को करने के लिए। सो, इसके अलावा आप में से काफ़ी सारे लोगों ने केपेक्स या फिर कैपिटल एक्सपेंडिचर टर्म बहुत बार सुना होगा। एंड कैपिटल एक्सपेंडिचर बेसिकली कुछ नहीं होता, बेसिकली ये वो खर्चा होता है जो कि गवर्नमेंट करती है कुछ कैपिटल बिल्ड करने के लिए। जैसे आपकी हाईवे बना दी, सड़कें बना दिए, फ्लाईओवर बनाए, डैम्स बनाए, कहीं बिल्डिंग खड़ी कर दी, तो जितना भी कैपिटल बिल्ड करने में जो खर्चा जाता है उसको कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं। एंड इस साल के बजट में जो कैपिटल एक्सपेंडिचर का टारगेट है वो 7.5 लाख करोड़ का है, which is 35% more than previous year. तो ये भी एक काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, काफ़ी अच्छा हाईलाइट है इकोनॉमिक रिकवरी के लिए। एंड ये तो सिर्फ कैपिटल एक्सपेंडिचर हो गया। टोटल एक्सपेंडिचर इस साल जो गवर्नमेंट का प्लान है वो अप्रॉक्सीमेटली 40 लाख करोड़ का है एंड इसके अगेंस्ट जो हमें रिसीप्ट या रेवेन्यू मिलेगा वो 22 से 23 लाख करोड़ का होगा। तो यहाँ पे जो आप एक लॉस देख रहे हो 18 लाख करोड़ का, या फिर जो आप एक डेफिसिट देख रहे हो, इसी को हम लोग फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। एंड ये फिस्कल डेफिसिट होना इतनी कोई बुरी बात नहीं है अनलेस एंड अनटिल ये साल भर साल कम होती जा रही हो। हमारी जैसी डेवलपिंग कंट्री के लिए अगर 7% से कम है और कम होती जा रही है तो it's a good news. Last year का जो फिस्कल डेफिसिट था वो 6.9% था इस साल गवर्नमेंट का प्लान है 6.4% रखने का एंड जो एक लॉन्ग टर्म प्लान है वो ये है कि 2025 तक हमारा फिस्कल डेफिसिट 4% तक आ जाए। एंड इसी के साथ हम इस वीडियो के एंड में आ चुके हैं। वंस अगेन मुझे कमेंट्स में अपने आप मंथली बजट के बारे में ज़रूर बताना। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, तो इस वीडियो पे लाइक एंड इस चैनल पे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। एंड इस वीडियो को अपने दोस्तों एंड फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करना। Thank you.